नमस्कार साथियों, Infusion Notes के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 31 अगस्त 2024 Rajasthan Current Affairs का। इस सेशन के अंदर साथियों जितने महत्वपूर्ण प्रश्न बने हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथियों उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा करूंगा। आज के सेशन में साथियों कम से कम एक क्वेश्चन आपको कन्फर्म आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में देखने को मिलेगा, तो जुड़े रहिएगा सेशन को, और सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। पेरिस पैरालंपिक 2024 में अवनी लेखरा ने कौन सा पदक है जीता है? मोस्ट इंपोर्टेंट कर लेना साथियों, कन्फर्म ही कर लेना, इंपॉर्टेंट क्या है, कन्फर्म छपेगा तो आंसर हो जाएगा स्वर्ण जीता है। टोक्यो पैरालंपिक की पदक विजेता अवनी लेखरा ने पेरिस में भी पैरालंपिक रिकॉर्ड के साथ साथियों क्या जीता है? गोल्ड अपने नाम किया है। अवनी ने 10 metre air rifle S S one में गोल्ड जीता है, ये आपको याद है रखना है। इनकी कैटेगरी आपसे पूछी जा सकती है, 10 मीटर है कि इनकी एयर राइफल की कैटेगरी है, ये आपको याद रखना है। फाइनल में जो इनका स्कोर रहा दो सौ उनचास पॉइंट सात अंक का, ये भी इंपॉर्टेंट है, जो कि क्या है पैरालंपिक में के रिकॉर्ड है साथियों। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट साथियों रहने वाला है कि पेरिस पैरालंपिक 2024 में अवनी लेखरा ने कौन सा पदक जीता? आंसर हो जाएगा स्वर्ण। कौन सी कैटेगरी है? 10 मीटर एयर राइफल S H one में, और इनका स्कोर कितना रहा? दो सौ उनचास पॉइंट सात अंक का इनका स्कोर रहा। इनका संबंध कहाँ से है? तो इनका संबंध हो जाएगा राजधानी यानी जयपुर से है। वहीं साथियों दूसरी निशानेबाज मोना अग्रवाल ने कांस्य पदक जीता है। मोना का स्कोर है तो साथियों दो सौ अट्ठाईस पॉइंट सात अंक का रहा। ये कहाँ से हैं? तो ये साथियों सीकर से हैं। ये दोनों चीजें आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। इनका जो संबंध है वो कन्फर्म पूछा जा सकता है, इनका जो स्कोर रहा है वो आपसे पूछा जा सकता है। तो अवनी लेखरा का स्कोर है दो सौ उनचास पॉइंट सात अंक का। इसके अलावा मोना अग्रवाल जी का है दो सौ अट्ठाईस पॉइंट सात अंक का। तो ये दोनों चीजें काफी आपके लिए महत्वपूर्ण रहने वाली हैं। सीधे के सीधे आपसे पूछा जाएगा, इंपॉर्टेंट मान के चलिएगा साथियों, कन्फर्म आपसे पूछा जाएगा ये क्वेश्चन। मोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। आगामी जो भी प्रतियोगिता परीक्षाएं हैं और नहीं है उनके अंदर आपसे ये क्वेश्चन है कन्फर्म में पूछा जाएगा। और पेरिस पैरालंपिक 2024 में राजस्थान के कितने खिलाड़ी भाग ले रहे हैं साथियों? तो वो आपका आंसर हो जाएगा 10 खिलाड़ी हैं जो भाग ले रहे हैं। आगे बात करेंगे साथियों अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि गोवा में आयोजित हुई जीरो एट थ्री टू राइफल और पिस्टल चैंपियनशिप में प्रदेश के देवेंद्र फर्सवाल ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर हो जाएगा देवेंद्र के द्वारा है जो साथियों रजत पदक है जीता गया है। बैंक गोवा में आयोजित हुई राइफल और पिस्टल चैंपियनशिप में प्रदेश के देवेंद्र ने है जो रजत पदक है जीता है, और इनका संबंध साथियों जयपुर से है, ये भी आपको याद है रखना है। आपसे पूछे भी देवेंद्र का संबंध कहाँ से है, तो इनका जो संबंध है साथियों वो जयपुर से है, ये आपको याद है रखना है।
अगला क्वेश्चन साथियों आपसे पूछा गया है कि दौसा जिले की छारेड़ा ग्राम पंचायत को देश की पहली जल ऊर्जा रोजगार आत्मनिर्भर ग्राम पंचायत बनाने में प्रयासरत किस आईआईटीएन को सम्मानित किया गया? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। आज का सेशन आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, मैंने पहले भी बताया था। आंसर क्या होगा? विप्र गोयल को। दौसा जिले की छारेड़ा ग्राम पंचायत को देश की पहली जल ऊर्जा रोजगार आत्मनिर्भर ग्राम पंचायत बनाने में प्रयासरत है आईआईटीएन। कौन है? आईआईटीएन। विप्र गोयल को गुरुग्राम के होटल में हयात में सर्वश्रेष्ठ ग्रामीण विकास पहल अवार्ड से नवाजा गया है। कौन सा अवार्ड? सर्वश्रेष्ठ ग्रामीण विकास पहल अवार्ड से सम्मानित किया गया है। वैश्विक सीएसआर तत्व व पर्यावरण संरक्षण 2024 के इस समारोह में विप्र गोयल ने आत्मनिर्भर गांव विकसित भारत के अपने जीवन श्रृंखला पर कई बड़े राष्ट्रीय व वैश्विक कॉरपोरेट्स और विचारकों के समक्ष अपने प्लान भी रखे। सभी ने उनके जज्बे व भारत के गांवों को लेकर उनकी संवेदनशीलता की है जो प्रशंसा की है। तो मान के चलिएगा साथियों, आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में जैसे पेरिस पैरालंपिक से संबंधित क्वेश्चन बनेगा, वहीं से साथियों ये राष्ट्र सर्वश्रेष्ठ ग्रामीण विकास पहल का अवार्ड है दिया गया है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है रहेगा और आपसे कंफर्म है कि आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में ये क्वेश्चन है पूछा जाए। उत्तर प्रदेश में अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में आयोजित तृतीय मास्टर नेशनल वेट लिफ्टिंग प्रतियोगिता में प्रदेश के अमित शर्मा ने कौन सा पदक जीता? तो आंसर हो जाएगा सीधा का सीधा अमित शर्मा ने जीता है साथियों रजत पदक। अब आपसे ये पूछा जा सकता है भी अमित शर्मा का संबंध है जो कौन से किलोग्राम से था, यानी कि इनकी जो कैटेगरी है वो कौन सी थी? तो आंसर हो जाएगा इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग के अंदर साथियों इन्होंने रजत अपने नाम किया है। इंपॉर्टेंट ये रहने वाला है, सीधा का सीधा आपसे पूछा जाएगा साथियों, मोस्ट इंपोर्टेंट मान के चलिए। अमित शर्मा इक्यासी किलोग्राम भार वर्ग के अंदर उत्तर प्रदेश में आयोजित तृतीय मास्टर नेशनल वेट लिफ्टिंग के अंदर है रजत इन्होंने अपने नाम किया है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में एमएसएमई मंत्रालय का राज्य में टेक्नोलॉजी सेंटर कहाँ बनाया जाएगा? तो आंसर क्या होगा साथियों, जयपुर के अंदर है जो एमएसएमई मंत्रालय का है जो टेक्नोलॉजी सेंटर बनाया जाएगा। इसके अलावा साथियों हमने पढ़ा था एमएसएमई पार्क है जो कहाँ पर है, दौसा में बनाया जाएगा। दोनों इंपॉर्टेंट है, ये दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में साथियों कि एमएसएमई मंत्रालय का राज्य में टेक्नोलॉजी सेंटर कहाँ पर बनेगा, तो आपका आंसर क्या होगा, जयपुर में बनेगा। और एमएसएमई पार्क है जो कहाँ पर है, वो दौसा के अंदर बनने जा रहा है। तो दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट मान के चलिएगा, सीधा का सीधा आपसे पूछा जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि प्रदेश की किस स्क्वैश खिलाड़ी का चयन अंडर तेरह एशिया कप के लिए हुआ है, तो आंसर हो जाएगा दिव्यांशी जैन का। और इनका संबंध अगर आपसे पूछे भी दिव्यांशी जैन है वो कहाँ की रहने वाली हैं, तो दिव्यांशी साथियों रहने वाली है जयपुर की। कहाँ की रहने वाली है? दिव्यांशी जयपुर की रहने वाली है। तो ये इंपॉर्टेंट है रहेगा क्वेश्चन। अब अपने साथियों बात करेंगे सुजस Rajasthan rising global investment summit होनी है और उसका जो पहला रोड शो है वो साथियों कहाँ पर हुआ है? मुंबई के अंदर हुआ है, ये आपको याद रखना है। Rising rising Rajasthan investment summit के संदर्भ में मुख्यमंत्री ने साथियों है जो मीटिंग ली और उसके बाद है जो तीस अगस्त को मुंबई में पहला रोड शो हुआ। आर्थिक मामलों की कैबिनेट समिति ने एनआईसीडीपी में जोधपुर पाली को मंजूरी दी है, ये अपने पढ़ चुके हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। इसके लिए साथियों मैं आपके साथ सुजस इसलिए ऐड करता हूं कि जो भी महत्वपूर्ण चीजें अगर आपसे सीधे की सीधे पूछी जाए वो सुजस भी हो तो आपके दिमाग में रहे, तो ये सब चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है रहेगी। कल हमने पढ़ा था कि इसके अंदर है जो जो अपने साथियों दस राज्यों के अंदर है जो बारह औद्योगिक जो गलियारे हैं जो किए जाएंगे, जिसके तहत साथियों जो दो शहरों का जो चयन हुआ है वो कौन से हैं? जोधपुर पाली हैं। इसके अलावा साथियों स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विद्यालय प्राकृतिक खेती पर जागरूकता विषयक राष्ट्रीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। राज्यपाल श्री हरिभाऊ बागड़े ने बीकानेर में कृषि विश्वविद्यालय में प्राकृतिक खेती पर जागरूकता कार्यक्रम विषयक दो दिवसीय राष्ट्रीय संगोष्ठी के उद्घाटन सत्र को जो संबोधित किया था। तो इंपॉर्टेंट है ये आपको चीजें सीधी की सीधी विथ साथियों जो ये फोटो है इससे थोड़ी चीजें आपकी ज्यादा बेहतर होती हैं, तो इसलिए मैं आपके साथ है जो सूजस सारे शेयर कर देता हूँ। स्वामी केशवानंद राजस्थान कृषि विश्वविद्यालय प्राकृतिक खेती पर जागरूकता संगोष्ठी का उद्घाटन है जो किसने किया, तो राज्यपाल जी के द्वारा किया गया था, ये आपको याद रखना है। आठ ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे डीपीआर स्वीकृत। उप मुख्यमंत्री पर्यटन दिया कुमारी ने है जो साथियों गोवा की राजधानी पणजी में पश्चिमी और मध्यम राज्य और केंद्र शासित प्रदेश पर्यटन मंत्रियों की बैठक में हिस्सा है जो लिया है। प्रदेश में आर्थिक विकास के साथ पर्यटन के नए अवसर बढ़ेंगे। एक्सप्रेसवे इसके अंदर बताया गया है गंगानगर कोटपुतली 290 किलोमीटर है, जयपुर फलौदी 345, अजमेर बांसवाड़ा तीन सौ अट्ठावन, जालोर झालावाड़ 402 है, भरतपुर ब्यावर कितना है तीन सौ बयालीस, बीकानेर कोटपुतली कितना है दो सौ पिचानवे, जोधपुर भीलवाड़ा है आपका एक सौ तिरानवे और कोटपुतली किशनगढ़ है एक सौ इक्यासी। इनकी मंजूरी है जो दे दी गई है। तो आज के सेशन के अंदर साथियों जितने महत्वपूर्ण प्रश्न थे वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए हैं। आज का सेशन कंफर्म आपको एक या दो क्वेश्चन आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में देके जाएगा। सेशन आपको पसंद आया है तो साथियों इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी कंटेंट के लिए जुड़े रहिए Infusion Notes से। मिलेंगे साथियों अगले सेशन के लिए, तब तक धन्यवाद। Infusion Notes के ऐप को जरूर डाउनलोड कीजिए और उसको फाइव स्टार रेटिंग देने का काम आपको करना है। फाइव स्टार रेटिंग देने का काम किसको करना है? आपको करना है। और ये सेशन आपको पसंद आता है, कम समय में क्वालिटी कंटेंट मैं आपको दे रहा हूँ, तो इसे लाइक व शेयर जरूर कीजिएगा। जुड़े रहेंगे साथियों तो आपको बेहतर से बेहतर कंटेंट कम समय के अंदर मिलता रहेगा। धन्यवाद।